तो दोस्तों BMW के बाद अब Skoda भी भारत में लोकल कंपोनेंट का इस्तेमाल करके अपने कुछ व्हीकल्स की मैन्युफैक्चरिंग करने वाली है। और ये ना सिर्फ मेक इन इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा पुश है, बल्कि इसे एक्सपोर्ट के नजरिए से भी देखा जा रहा है। तो दोस्तों रिसेंटली इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक माने तो यूरोप की बड़ी कार मैन्युफैक्चर कंपनीज की लिस्ट में शामिल Skoda ने डिसाइड किया है कि वो भारत के अंदर green mobility को पुश करने के लिए अपने कुछ अलग अलग व्हीकल्स भारत में मैन्युफैक्चर करने का काम करेगी, जिसमें कई वैरायटीज होंगी, जहां पर हाइड्रोजन फ्यूल से ऑपरेटेड व्हीकल्स होंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगे और अदर अल्टरनेटिव फ्यूल्स। जहां पर कंपनी काफी टाइम से एनालाइज कर रही है और उन्हें ये लग रहा है कि भारत के अंदर कुछ सालों में green mobility काफी ऊपर जाने वाली है। वहीं कंपनी ने कुछ समय पहले डिसाइड किया था कि वो इंडिया के अंदर कुछ CNG व्हीकल्स को भी लॉन्च कर सकते हैं, बट CNG व्हीकल्स के ऊपर ऑलरेडी इंडियन कंपनीज काम कर रही हैं और CNG मार्केट शायद आने वाले फ्यूचर में उतना ज्यादा स्केलेबल नहीं होगा, इसलिए कंपनी का कंप्लीटली फोकस रहेगा इलेक्ट्रिक व्हीकल और अल्टरनेटिव फ्यूल्स। जहां पर डेटा निकल के यह आया है कि 2030 तक भारतीय मार्केट में 25 से 30% इलेक्ट्रिक कार्स दौड़ेंगी और ऐसे में कंपनी कैसे पीछे रह सकती है जहां पर उन्होंने अपनी मार्केट एक बड़े स्केल पर इंडिया में बना रखी है। वहीं कंपनी ने इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है। भारत के अंदर जो भी एटमॉस्फेरिक कंडीशंस है, इंडियन रोड कंडीशन है, इन सभी को एनालाइज किया जा रहा है और इनकी कंडीशन पर ही यहाँ के जो व्हीकल्स हैं वो तैयार किए जाएंगे। साथ ही साथ कंपनी अब बजट सेगमेंट की गाड़ियां भी लाएंगी, क्योंकि भारत में कई ऐसी इंडियन कंपनीज हैं जिनको कॉम्पीट कर पाना बेहद ही ज्यादा मुश्किल है। कंपनी के मुताबिक आने वाले समय में ईंधन की कीमत यानी पेट्रोल और डीजल की कीमत काफी ज्यादा बढ़ने वाली है और इनकी इंपोर्ट भी भारत के अंदर काफी ज्यादा कम किया जाएगा। और इसीलिए एग्जाम्पल के तौर पर बात की जाए तो अशोक लेलैंड, टाटा जैसी बड़ी कंपनियां भी अल्टरनेटिव फ्यूल्स और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर काम कर रही हैं, जहां पर पिछले साल Skoda ने Indian market में लगभग चौबीस हजार यूनिट्स कार बेची हैं और इस साल कंपनी तीन गुना टारगेट लगा करके चल रही है। और सबसे इंटरेस्टिंग इस रिपोर्ट की बात बताई जाए तो यहाँ पर कंपनी के कुछ ऐसे व्हीकल्स हैं जैसे कि स्लाविया, इसमें कंपनी ने 95% स्थानीय कंपोनेंट्स का इस्तेमाल करके इसको डिजाइन किया है। इसी के साथ में कुछ स्पेयर पार्ट्स और भी आने वाले अलग अलग कंपोनेंट्स को भारत से बाय करके कंपनी यहां पर लगाएगी और आयात बिल्कुल भी नहीं करेगी। आने वाले समय में कंपनी ने ऐसा डिसीजन लिया है। बाकी कंपनी की इंडिया में कस्टमर सर्विस भी काफी अच्छी है और कंपनी अब लोकल प्रोडक्शन के ऊपर काम करने जा रही है, जिससे Indian market में अदर जो भी कार पार्ट्स मैन्युफैक्चर कंपनीज है उनको काफी ज्यादा प्रॉफिट मिलेगी, हमारी इकोनॉमिकल ग्रोथ होगी। साथ ही साथ कंपनी ना सिर्फ लोकल प्रोडक्शन करेगी, बाकी एक्सपोर्ट के हिसाब से भी अपने व्हीकल्स को डिजाइन करेगी, जिसके लिए वो अपनी नई मैन्युफैक्चरिंग और बड़ी मैन्युफैक्चरिंग भारत में करेगी, जिसके बाद भारत के कई सारे लोगों को यहाँ पर रोजगार दिया जाएगा और हम एक्सपोर्ट के मामले में भी नंबर वन पोजीशन पर पहुंच जाएंगे। फिलहाल Skoda द्वारा लिए गए 95% मेड इन इंडिया इक्विपमेंट का इस्तेमाल करके व्हीकल डिजाइन के बारे में आप लोगों का क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत कैसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।